साई को सुमिरन करे ताकी बंदो देव पहली आपहु उगाही पाछे लागे सेव गुरू गोविंद दो खड़े काके लागू पाए बलिहारी गुरू आपने गोविंद दियो बताए दोस्तो कबिरदास के ये दोहे परमात्मा और गुरू के बीच के उस अंतर को बेपरदा करते हैं जिनकी श्रेस्था को लेकर आज भी सबाज में तमाम तरहे की बाती की जाती है सद्गुरू स्वामे किश्णानन जी महराज कबिरदास के कुछ दोहे के जरिये गुरू और परमात्मा के बीच अंतर को समझाते हुए गुरू की महंता को लेकर कहते हैं गोविंद बाइप्रोडक्ट हैं क्यूंकि गुरू के बिना गोविंद का मिलना किसी काम का नहीं हो को सकता हैं कि असमझ जो कि समवस्त बीमारीं का कारण एक ही है परमात्मा को बूर जाना की बिश्मरन हो जाना तुक है असमरन आ जाना ही शुख है गुरू और गोविंद का सदय असमरन बना भना रखना असमरन जी बना है तुम्हरा दुक से दुख आवे छनभर में ठल परदम अस्मरन बनाए रखना यह शुखा है और विश्मरन हो जाना ही डुखा है और सच्त बीमारीयों का कारण पारन एक ही है रुपांतरन आत्म रुपांतरन ही सब शुक का जड़ है और आत्म रुपांतरन यह तभी संभव है जब हम गुरु और गुरु को असमन किये रहेंगे तो गुविंद आ जाएगा गुविंद तो गुविंद तो बाई-प्रड़क्ट है गुरु द्वार है बिना द्वार में प्रवेश्ट कीया कैसे पहूंचेगा इसलिए यह दू समझो आ कि नाम देव को तो पांच साल में ही गुविंद मिल गया था इदे सब जानता है नाम देगों को पांच साल में कृष्णी मिल गया था गुरू नहीं मिला तब कह दे कि यह सिद्धाय कच्चा है खेचर भी मार कर पगा दिया कच्चा है किसी काम का नहीं कच्चा जाओ गुरू करो कृष्ण से भी आकर पूछा क्या कर रहा कि सब कहां ठीक कर रहा कच्चा जाओ फिर गुरू किया जाना पड़ा गुरू बता देए क्रिश्ण कहीं कि ठीक है तब हम गुरू बता दें यह कथा कई वर का चुके है यह दिनात गुरू गोविंद मिल भी गया तो किसी काम का नह हुआ है तो इसलिए गुरू जा मिलता है तब तुमको पक्का होता है कि कहते हैं कहें कमीरता दास की कवान सुनें फर्याद इस तो सुख में नहीं किया दुख में याद कर रहा है कि उस दास का उसले का कोई फर्याद सुनता नहीं है हर जगा दरखास देते हो फर्याद सु रिजेक्ट हो जाता है फिर दोड़ कराता है गूरी जी तहां हमारे अप्लिकेशन सुप्रिंग कुर्ट तक रिजेक्ट हो गया करते हैं साइं को सुमिरन करे ताको बंदे दे पहली आप उगा वहीं पाच्छे लागे से उसका फल बता दिये उस परमपुरुष को जो सब देबी देवता बंदन करें अब तुम जी आटाव काता है तैको बंदे दे अप impacto रिक्छा से घुजरो मैं अपने मुगाओ उपजाओ कौने अगाओं में अपने दोस मुक्त हो जाओ, भक्ती से भर जाओ, फिर क्या होगा? फिर कहते हैं पाच्छे लाग यसे, फिर सैकलो रही हजारो अनंत लोग तुम्हारे इसे वामें देवडेंगे, और देवी दिधर जाएगा, देवी देवता तुम्हारे इसे वामें खड़े जम्हारे इसे कह रहे हैं कभिश देवी, देवता लोग खड़े जाएगे